बहुने बच्चा जना है इत पत्थन नई बिटिया हुई इब उरिया को मिस्राइन का तीखा स्वर सीधे अम्मा के सीने में तीर बनकर लगा बिटिया हाई दुर्गा मैया इका की अरे दुई का कम थी जो इस बुड़ी छाती पर एक और टपका दी वो सारे में बैठी अम्म बिस्पान का कटोरा लेकर आई है हे दुर्गा मैया अम्मा का बढ़ बढ़ाना चालू था मिस्राइन गरम पानी का भगोना उठा कर फिर कोठरी में चली गई अंदर से अब कुमूद्री के कराने की आवाज नहीं आ रही थी बेचारी बेटी का मुँ देखकर अपने दर् जहार करने का दिकार भी गवा चुकी थी अम्मा उसारे से डोलती हुई रसोई के दर्वाजे से आ लगी रीनु सीनु चार एवं धाई वर्स की गन्याय बूढ़ी दादी के गले से आ लगी मा को भईया हुआ है रीनु ने दादी की जूरी पड़े गालों को अपने नन्न नन्ने हाथों से सहला कर पूचा हाई रे दाईया कैसा अगोरी पड़ी है भाई को अरे तुम सब का भाग ऐसा ही होता तो का था तीन तीन बहने हो गई तुम सब सच्ची दादी कहती हुई दोनों नन्नी वालिकाए हटात अधिकार पूरवग दादी की गोद में चड़ ग और जब तू तू रेंगती है बोलती हैं तो ऐसा लगे मानो फूल बरसा रही हो ओदेपता दोनों छोरियों को अगल वगल टांगे अम्मर असोई में आ गई एक को गाड़ी में दूसरी को दरी पर बिठा कर दो चार कटोरी चमच उनके सामें रख दिया गेस जला कर उस प पूर में बहू और बच्चे के साथ है वैसे तो हाथ में धेरों नोट होते हैं उसके पर तनखाह गिने गिनाई ही तो मिलती है ना और उसी से गुजारा करना पड़ता है पती की भी वही तीस साल की पुरानी मुनीमी की नौकरी ना एक पैसे के तीरिक्त आमदनीना कुरसी की तरकी तीस साल पहले जो गद्दी मिले थी वह आज भी बरकरार थी हाँ बीच में तीन चैर वार उसके कपड़े जरूर बतल गए थे सेड़ जी दरिया दिल दिखाते हुए हर तेवहार पर मिया बीबी दोनों के लिए कपड़े जरूर भेजते अम्मा की बड़ी अभिल के हाथ में नहीं है औरना ही इसके लिए पूरी तोर पर कुमुदनी जिम्मेदार है अरी बहु जी बहुरिया को कुछ खाने को तो दे दो मिसराइन का तीखा स्वर फिर कानों से टकराया चाय ही बना दो चाय अरी बच्चा जना है बहु ने इत पत्थन नहीं जो चाय दे दीरज धरो अरी तू का मुझी दीरज धरा रही है तेरा कुछ नहीं मारा जाएगा लड़का ना शही लड़की ही सही पर लेने में कौन सी तू को ताही कर देगी लो और सुनो मिसराइन वहि आंगन में पसर गई नौ माँ से तो तुम्हें बोले जा रही थी वादा की थी कि लड़का होएगा तो ये दूँगी वो दूँगी अब दोस हमें किये जा रही हो अरे बिटिया जनने में न बहु को कम मेनत करनी पड़े है न हमारी मेनत कम होए है बेटा या बेटी दर्द दोनों में बराबर ही होए है बहुजी अरे मिसराइन दर्द तो तोनों का मैने भी बराबर जहला है पर यी बात पोते की चाह भला किसे न होए वो तो ठीक है बहुजी पर तुम्हारे बेटे का बोले है कि तुम काहे को जी जला रही हो बयाँ शादी की चिंता वो करें जो एके माबाप है वह दादी हूँ इनकी तीन तीन बेटियों की जिम्मधारी हो गई अब हम पर एक बास सुन ले मैं खूब जानू की तेरा मतलब क्या है अरी बाउजी वह तो मैं अब भी कह रही हूँ बेटे का दूसरा बयाँ कर दो लड दबा जरूर है थोड़ा पर पहली जच्ची में लड़का ही देगी यह गारंटी है क्यों पेट जाच कर आई है उसका अरी कलमुही उधर बहु दर्द में पड़ी है और तू उसकी चाती पर सौत लाने की तयारी करवा रही है हमारे ही बेटे की दूसरी साधी रचाने आत हरीरा बहु को पिला जाकर मैं दाल चढ़ाती हूँ बहु ने जल्दी जल्दी बच्चे जने है उसे कमजोरी आ गई है बहु अगर बिमार पड़ी तो तेरी खेर नहीं अम्मा बढ़़ाती रही वाँ जी मनुस जानवर तो चोड़ कोटे वाली की भी बिटिया होए तो द संदीब के कंधे पर हाथ धरे अशर से खड़े रहे गए सुगह तक तो पत्नी ज्वाला मुखी बनी बहु को भूर रही थी और अब अचानक सी इममता का दरिया कहां से फूट पड़ा है उन्होंने संदीब की पीट थप थपाई और मुस्क्रा पड़े वाहरी नारी तेर चैनल को सब्सक्राइब भी करें थैंक यू फार वाचिंग मैं वीडियो